जाबेद भाई ने आशीश जी ने बर्माजाब ने यह बताया कि हम क्या कर सकते थी जितना इस पेस था उसमें करी रहें जितना कर सकते हैं मैं एक हिमालेयन उधारन सामने रख देता हूँ ताकि देश को पता लगे कि वस्तिती क्या है इस देश में जभारलाल जी से लेके और NDA की सरकार तक सरवाधिक प्रचंड बहुमत किसी एक बार किसी पार्टी को मिला तो वो राजीव गांधी की लीडर्शिप में कांग्रेस को मिला इंद्रा जी की मृत्यू के भाद शाहत देबाद चार सो प्लस जो अब चिंतन में भी नहीं आ सकता दलो के पाना तो छोड़ दीजिए चिंतन में भी नहीं आ सकता वो सरकार सदन में थी लोग सभा में चार सो प्लस मेंबर गंधी परिवार का बेटा सरकार का मुखिया वो फोर्स कांड की गूंज हुई जिनेबा रेडियो ने एक रपट प्रसारित की उसके बाद चित्र सुप्रमाणियम ने एक आलेख लिकाई निनिक्स्पिस में और उसके बाद चिंगारी थूटी देश भर में हंगामा हुआ उस वक्त भी विपक्षी कह सकता था कि हम क्या कर लेंगे हंगामा करके चार सो से ज़्यादा सामसद है तो ठंडे में गरिम बैठे कम संगर जाई तो है लोग सभा नहीं चली राज सभा नहीं चली कि सरकार ने जॉइंट पर्लामेंट कमीटी बनाने का एलान कि आशीर जीची सुन लीजिए काम आएगा आगे आप लोगों का भी लंबी राजणीद कर लिए जयपीसी बन गई भी शंकरानंद की चिएर्मेंशिप में जयपीसी का बनी जयपीसी प्रमेंट कमीटी उसले ब चार सो दसमारा इनी के थे तो बाकी विपक्ष कितना राह होगा मुठी बर सोची लो है ना आज उससे तो बहुत ज्यादा है सारे विपक्षन के सबकी टेबिल पर एके कौपी रखी जाती है उनके कौपी को फाड़ा और सदन में और तीन बजे पार्लामेंट तो एडजन हो हो गया तीन बजे विपक्ष ने सयुक्त रूप से इस्तिफा दे दिया लोग सभाग उस घटना ने राजीव गांधी की प्रचंड बहुमत की सरकार को अस्थिर कर दिया और अंतहाव सरकार का क्या हुआ यह इतिहास में दर्ज है इसलिए जो लोग मुझे यह सभ्याने की कोशिश करते हैं कि बताइए मैं निकलू तो दुस्चिफाई पकड़ लेता हैं मैं हाउस में बोलू तो वो ध्वनिमत से करा देते हैं दोसों से जादा विपक्ष है लोग सभा में मोर देन टू हैंडर्ड मेंबर्स इसलिए अपनी पीठाई से मत थपतपाईए अगर आप यह उस पाले में खड़े हैं कि यह कानून खराब है अगर आपना चिंतन वो है तो उसके साथ प्रतिपद्धता दिखनी चाहिए भाजपा बांती है कि वो कानून अच्छे है तो वो उसके लिए प्रतिपद्धता तो दिखाती है जिस्तर पर बात में फैसला किसान करेगा और एक बात में और को हूँगा भारती जन्ता पार्टी को सरकारों के फैसलों का जो भी राजनेतिक फॉल आउट होता है पॉलिटिकल फॉल आउट वो राजनेतिक दल पर होता है इसलिए मैं भारती जन्ता पार्टी को ज़्यादा प्रमुख मानता हूँ सरकार के यश अप्यश का राजनेतिक वो असर पार्टी पर पढ़ेगा मुझे लगता यह संदेश नहीं जाना चाहिए कि किसान और सरकार में ठन गई नहीं जो भाव आज दिखा वो भाव प्रिवेल करना चाहिए कंटिन्यूइशन में करना चाहिए और कुछ हश्चाईया है उनसे मुझ नहीं मोरा जा सकता लाख बहस करो अनंतकाल तक मेरे जैसा आदमी तो उनसे मुझ नहीं मोर सकता चाहे कोई पार्टी कुछ बोले भाई हरिश जी एक बात आप को बताता हूं इसको परिवार में उठाईएगा संग परिवार में भी यह चीजे जाते नीचे जा रही है यह ठीक नहीं है कांग्रेस नहीं भोल रही कि सफा नहीं बोलने वह अलाहिदा विश्य है लेकिन आपको भी सोचना पड़ागा आपको बोट कांग्रेस तो देती नहीं इसलिए उसके भोलने नहीं बोलने इसको बहुत आपका लाभानी नहीं ओ इंटरनेट पर जाईए एमजोन है क्या है उसमें जाओ हरीश जी अभी घर जाके आओ है नहीं तो बच्चे दिखा देंगे आपको निकल से कहिए वो धून देगा उसमें मक्के का अटा डालो सर्च में क्या मक्के का अटा 400 रुपिया किलो बता रहा है कितना 400 रुपिया किलो क्या मुझे यह अनुमती है कि मैं आलोक से पूछ लू कि मक्का कितने रुपिया कुंटल विक्रा है मतलब को सीमा रहेगी कहीं की नहीं रहेगी देश में कहीं से 400 रुपिया किलो बिक्रा है आलोक क्या है MSP मक्के का यह भजार में रेट क्या है बताओ मुझे नहीं लगता है मैं जानता नहीं कि मुझे लगता है 2000 से पार होगा 100 किलो का तमाशा है तमाशा है और सब खामोश ना इनको समझ ना आपको चिंता मुश्किल तो यह है ना इनको समझ ना आपको चिंता कि एमोजेश भजा यह कौन जादूगर है जो 400 रुपिया किलो आटा बेच रहा है इस देश में मक्के का एक पैकिट आता है शायद आप लोग भी ग्रहन करते हों नाश्ते में कौन फ्लेक्स आता है ना मक्के को भून के कूटलो वो कौन फ्लेक्स है यह यह ना हरी जी है उसका रेट दिना पता कर लीजिए और थिकनेस पैदा करने के लिए कौन फ्लोर आता है कस्टड जैसे डिबा होता इतना वड़ा क्या वो भी यही ववाल है मक्के कोई प्रोसिस करके बनता है उसका रेट पता कर लीजिए चिप्स के तो मैं कहीं नहीं ना चिप्स के तो मैं एक हजार बार उधान दे चुका इसकी चिंता कांग्रेस को नहीं भाज़पा को नहीं सपा को नहीं रालोद को नहीं किसी को नहीं मेरी चिंता यही है मैं 400 रुपे किलो मक्के के हाटे के पक्ष में खड़ा हो जाओंगा अगर वह किसान से 300 रुपे किलो मक्का खरी दी जाने लगे मैं पक्ष में खड़ा हो जाओंगा एक भार किसान को 300 रुपे मक्के का एक किलो का मिल गया अगर तो एक साल में सरकार कुछ करें नहीं करें कोई कुछ कुछ मदद करे ने करे भारत का हर किसाम चार पई एक गाड़ी चलने लगेगा एक ही साल दिला दो यही करा दो भाईया यही करा दो एक आलू के चिप्स का पैकेट 20 रुपिया में जिसमें गिनके 12-15 चिप्स बाकी हवा उस रेट से तो आलू 200 रुपिया कि लोग खरीदना चाहिए पर किसाम से और आज आलू 8 रुपिया 10 रुपिया स्यादा कहीं है नहीं मन्नी में खरीद कब जो किसाम बेच रहा है और है कौई सोचेगा चेए यह अपने अपनी भपлек अपना राक चलाओ कई सब लोग रह आद्मी यह कहता है कि किसानों की चिंता हमें बहुत है और कि समया बतारो का चिंता कर रहे हो किसक्र कक्ष में बैठे हो आप जहां देश दुनिया की ख़बर ही नहीं आप पर बेलकुल आइवा शौक्ड आशिश बाबू जब मैंने देखा कोई सोच सकता इस देश में इतनी लूट मक्के कहा था चार सो रुपिया किलो ठंड में मक्केक रोटी भी ने घाबाए आदमी हम बियर कर लेंगे हम कुर्वानी देने को तयार हैं लेकिन उस बढ़े हुए मूले का लाब मेरे किसान को मिलना चाहिए बिल्कुल सब्सक्ड वो मिले तो हम इस कुर्वानी के लिए तयार चिप्स का पैकेट डेवल कर दो कोई दिक्कत नहीं लेकिन किसान से आलू 30 रुपि किलो आलू जिस दिन किसान से खरीद लिया मंडी में उस दिन किसी सरकार की किसी कलेक्टर की मदद की जरूरत नहीं रहेगी किसान हमारे और आशीश के और यादव जी और जाबेद एमद और रही शिवास्तव के बगल में आख खड़ा हो जाएगा वो भी चरपया गाड़ी से करतो दो एक बार यह लूट का तंत्र बंद होना चाहिए यह अच्छा नहीं इसलिए मैं कहता हूं कृषित उत्पादनों पर बाजार पर सरकार का नियंत्रन रहना चाहिए नहीं तो ऐसी ही समस्या पाइदा होगी कोई 5 रुपया किलो बाजरा बेचने लगेगा कोई अंग्रेजी में चार शब्दे लिखके रागी का और कोदों का आठा 500 रुपया और 700 रुपया बेचने लगेगा यह क्या है रागी बाजरा ज्वाब यह क्या है हरीज जी आज से 20 साल पहले हिंदुस्तान में इसको मोटा हनाज कहिते थे और जानवर खाते थे इन विश्यों पर आप लोग चिंतन नहीं करते कभी खाली टाइम में भी चिंतन नहीं करते हम आप लोगों के नहीं आत्मा विश्वास को पड़ाम करता हूं इन मूल विश्यों पर चिंतन ना करते हुए भी आप लोग सच में कितने आत्मा विश्वास से भरे लोग है ताल ठोक रहे मैधान में है यह चिंतन का विश्य नहीं पॉपकॉर्ण का पैकित आता है कच्छे पॉपकॉर्ण का वो खुद बनाओ घर में कुगर में है इतना बड़ा पैकित हरी जी जिसमें इतने होते हैं 70 रुपए का है छोटा वाला 35 का है जिसमें आधे मुठी मक्का नहीं कभी आप लोग देखते हो इन चीजों को नहीं देखते हो मेरा निवेदन है इन चीजों को देखिए बाजार को हम इसकदर अन्यंत्रित नहीं कर दे किसान के हाथ कुछ आए नहीं और उपभोगता जो है देश का वो भी लुट जाए यानि ना इधर लाब ना उधर लाब बीच में एक परसेंट लोग धनाड़ी हो गए ये मूल चिंता है मेरी इस पर चिंतन करिए तो किसान को रहात होगी